श्री कृष्ण कन्हैया लाल की जय, श्री निजानंद स्वामी की जय, श्री प्राणनाथ प्यारे की जय।
मोहरी पेट और खड़पे चोली नकश कटाव, बाजू खवे उर ऊपर मानो के फूल जड़ाव।
मानो कै फूल जड़ाव। श्री कृष्ण कन्हैया लाल की। चोली का वर्णन कर रहे थे, अब आगे बढ़ रहे हैं। पांच हार अति सुंदर, हीरे मानिक मोती लसन। गले में पांच हार हैं, बड़े सुंदर। तो श्यामा जी तो कभी पांच हार पहनती है, कभी सात, अब उनकी मर्जी है। तो यहाँ पांच हारों का वर्णन किया है। हीरा मानिक मोती लसनिया वैदुर्य मणि, नीलवी हार आसमान नीलवी नीलमणि, तो ऐसे ये हार हैं। तो ये आसमान पूरे आकाश तक इनकी ज्योति तरंगों की भांति आगे बढ़ती है। जंग पांचों करे रोशन, तो ये पांचों तो आकाश तक टकराते हैं। इन नंगों ज्योत तब पाइए जब नजर दीजिए आसमान। इन रत्नों की ज्योति तब पता चलेगा जब आसमान की ओर देखेंगे। सब ज्योत जंग करता है कोई सके न काहो भान। सारे रंग हैं, सारे रत्नों के रंग हैं, उनकी अलग अलग रंग की ज्योति किरणें हैं, वो परस्पर द्वंद्व करती हो ऐसा लगता है। तो कोई किसी को भी कोई भी रंग वह नहीं दिखता हो ऐसा नहीं है, कोई किसी को परास्त नहीं करते हो तो कहने का एक तरीका है, किंतु सारे ही रंग दिखाई देते हैं, कोई रंग छिप जाता हो ऐसा नहीं है। जो नंग पहले देखिए पीछे देखिए आकाश, यदि पहले रत्न की ओर देखा और फिर उसके उसके किरण को देखते देखते आकाश की ओर देखने लगेंगे तो सर्वत्र उसी का प्रकाश छाया हुआ हो ऐसा दिखाई देगा। तब याही की ज्योत बिना और पाइए नहीं प्रकाश, तो इसकी ज्योति के बिना दूसरा कोई प्रकाश नहीं दिखाई देगा, वही देख, प्रकाश दिखाई देता है। इस तरह से देखेंगे तो बीच हारों के दुगदुगी, पांच पाने हीरे नंग, हारों के बीच में दुगदुगी है। तो दुगदुगी क्या है कि हार में तो एक तो लॉकेट की तरह से उसको भी लटकता है, उसको भी दुगदुगी बोलते हैं। दूसरा ऐसी ऐसी चैन जैसी, ऐसी ये इससे इसको जोड़ी हुई है, इससे इसको इस तरह से उसमें होते हैं और उसमें भी अलग अलग प्रकार के रत्न लगे हुए होते हैं। तो उसमें पांच पाने हीरे नंग, पांच हरितमणि पन्ना, वो भी हरितमणि है, हीरा है, ऐसे रत्न हैं। माए लसन ये नील भी, वैदुर्य मणि भी है और नीलमणि भी है। करे पांचों आपस में जंग, वो भी परस्पर जंग करते हैं। उनका प्रकाश भी एक दूसरे से टकराता है, एक दूसरे से कंपटीशन करता है, स्पर्धा करता है। पांचों हारों के ऊपर डोरा देखत जड़ाव, पांचों हारों के ऊपर ना एक अलग सी डोरी, तो वो क्या है, वो चैन, उसको आजकल उसको ही चैन बोलते हैं, वो अलग सी डोरी है। वो भी केवल एक ही उसका नहीं है, तो उस, उसमें भी आ, कई प्रकार की जड़तर दिखाई देंगे, जड़ाव जड़ाव आकार। कई फेल बेल फूल पात न कस कयो न जाए कटाव, तो उसकी चित्रकारी में कई प्रकार की लताएं हैं, फूल पत्ते इस तरह से दिखाई देंगे। मोती मानिक पाने लसनिए पांच हेम पुखराज, तो उसमें अलग अलग रत्न भी हैं, मोती मानिक पन्ना लसनिया वैदुर्य मणि पाँच और हेम पुखराज, तो इस तरह से पांच वो हरित मणि है, हेम है वो सोना है और पुखराज। और भूख न कई शोभित रया सौ पर डोरा विराज, ऐसे अनेक आभूषण हैं। उन सब के ऊपर ये डोर डोरी है, ये चैन है, बड़ी सुशोभित होती है। कांठले ऊपर चोली के बेल धरत अति जोत, चोली का ये ऊपर का भाग है ना, तो यहाँ पर किनारी है उस, तो उसमें भी बहुत चित्रकारी है, उसको कांठला कहा। कंठसरी उस, उसके ऊपर कंठसरी होती है, तो कंठसरी जैसा ही लगता है, कभी कभी बिना कंठसरी भी वही कंठसरी जैसा लगता है। तो कांठले ऊपर चोली के, चोली के ऊपर बेल धरत अति जोत, उसमें अलग अलग प्रकार की लताएं चित्रित हैं। और भी मानिक मोती नील भी उसमें दूसरे रत्न भी है, मानिक है, मोती है, नीलमणि है। डोरा तिन पर करत उद्योत, चैन है उसके ऊपर वो बड़ा वो, वो प्रकाशित होता है। चार सरे इत चीड़ की, तो उसके ऊपर जो कंठसरी है, तो वो जैसे कंठी की तरह से, कंठी भी कई लोग अलग अलग उसमें वो डबल करते हैं ना, ट्रिपल चौपल या चार, उसकी उसको वो चीड़ की है, तो चीड़े कांच जैसा ही होता है। हर हर शर में रंग दश, तो हर शर में तो उसमें दस रंग है। सो रंग इन जुबा न आवही, वो रंग इस जिह्वा के द्वारा बताया नहीं बताया नहीं जा सकता। रंग रुह चाइल अरस, तो इस रंग को बताने के लिए तो परमधाम की आत्मा ही चाहिए। कंठ सरी इन ऊपर, इन सब के ऊपर कंठ सरी है। रही कंठ को मिला, वो कंठ में मिली हुई रहती है, जैसा कंठ है उसी शेप से। न आवे निमुना इनका, जाने आशिक रूह का दिल। अनुरागिणी आत्माओं का दिल ही इस बात को समझता है, बाकी उसका उदाहरण दुनिया में कहीं भी नहीं है। नाम नंगों का लेता हूँ, कहता हूँ जड़ाव जुआएं, इन रत्नों का मैं नाम लेता हूँ और ये सब ये, ये जड़े हुए हैं इस तरह से भी बत, बताता हूँ। वास्तव में शब्दातीत तो कहावत जो सिफत न पहुँचत, सिफत इत पहुँचत न है। वास्तव में ये शब्दातीत हैं, तभी शब्दातीत कहलाएंगे जब इनकी महिमा, इनका उदाहरण वगैरह दुनिया में कहीं भी नहीं, उन तक पहुँचता नहीं है। तो जो भी कहते हैं वो उनकी पूरी बात नहीं बताई जा सकती, इसीलिए इनको शब्दातीत कहा है। दो बाजूबंद विराजत तामे केते के जड़ावा, दोनों बाजूबंद यहाँ बाजू में दोनों तरफ बाजूबंद है, उसमें भी विभिन्न प्रकार के जड़ाव है। माए रंग नंग कई आवत, तो उनमें बीच बीच में अलग अलग प्रकार के रंग, अलग अलग प्रकार के आभूषण, वो रत्न के अलग अलग रंग के रत्न उसके अंदर हैं। ये जड़ाव कया इन भाव, तो ये सब जड़े हुए हैं, ये इस भाव से कह, कहा है। तो वास्तव में ये जड़े हुए नहीं हैं, वो अपने आप ही उस तरह से हैं, स्वाभाविक रूप से बने हैं। जो शोभा बाजूबंद में ईसा कोटमा कया न जाए, जो शोभा बाजूबंद की है उसकी करोड़, उसका करोड़ों भाग उसका वर्णन करना चाहे तो भी नहीं हो सकता है। मैं कहूँ इन दिल माफक वह पहनता है चित्त चाहे, मैं तो दुनिया के दिल के अनुसार कल्पना करके बता रहा हूँ, वास्तव में ये तो पहनने वाले आत्माएं वो तो परम धाम की है, तो श्यामा जी तो परम धाम की है, तो वो अपने इच्छा के अनुकूल पहनती है, जैसा चाहती वैसे पहनती है। श्याम श्वेत लाल नीलवी बाजूबंद और फूमका, तो इनमें श्याम श्वेत लाल नीलमणि इस प्रकार का बाजूबंद और फूमक ऐसा बाजूबंद है, तो उसमें वो फूमक का तात्पर्य उसमें से लटकने लटकती है।
तीन फुंदन की आ, उसको गांठ बांधते हैं और उसमें से फिर लटकन निकलती है। तीन फुंदन की फुंदन जरी झलकता, वो लटकन है उसमें से जरी चमकने लगती है। लेत लहरी जोत लटकता, तो इस प्रकार उसमें से जो प्रकाश निकलता है तो वो मानो प्रकाश ही लटका हुआ हो ऐसा लगता है। मोहरी तले जो कंकनी, अब ये बाजू का तो यहाँ पर उसके श्यामा जी की चोली का भी बाजू है तो यहाँ तक आया हुआ होता है, उसमें भी वो किनारी होती है, तो उससे आगे तो उसके लिए बात बता रहे हैं। तो वहाँ कंकनी है, तो कंकनी कहते हैं चूड़ी को ही। स्वर मीठे झन बाजत, वो उसमें से वो एक ही नहीं है तो, तो वो परस्पर टकराते हैं तो उनमें से स्वर निकलता है। नंग कटाव एक आंगरी, तो उसमें भी विभिन्न प्रकार की कारीगरी है। चूड़ पर जोत अतंत, फिर उससे इधर चूड़, चूड़ है, चूड़ है बड़ा चूड़ा, बड़ी चूड़ी है उसको चूड़ बोल दिया, तो उसमें इस, इसकी ज्योति बहुत सुंदर दिखाई देती है। चूड़ कोने कांडे लगा, तो वो चूड़, चूड़ क्या है कि ये अलग अलग प्रकार की चूड़ियाँ हैं, तो वो सारे मानो मिले हुए हो ना, तो इस तरह से लगते हैं, तो यहाँ कोने तक पहुँच जाते हैं, इतनी चूड़ियाँ हैं। वो कभी इस तरह से पहनती है। चूड़ा कोनी लगे, कोनी कांडे लगा, यहाँ कांडा से लेकर के कोनी तक इस प्रकार से वो चूड़ है। चूड़ चूड़ी हर रंग, चूड़ और चूड़ी उसमें हर प्रकार के नंग है, हर प्रकार के रत्न है। नंग नंग कई रंग उठे, तो इन अलग अलग रंग के रत्नों से अलग अलग प्रकार की किरणें निकलती है। तीन रंग रंग में कई तरंग, उनमें अलग अलग रंग के अलग अलग तरंगें दिखाई देती है। इन विध के रंग इन जुआ क्यों कर आवे शुमार, परमधाम के ऐसे रंग हैं वो नशर जिह्वा के द्वारा कैसे बताए जा सकते हैं। न आवे शुमार रंग को, न कछु ज्योत को पारा, न तो रंग का पारावार है न उसमें से निकलने वाली ज्योति है उसका पारावार है। चूड़ आगु दोरे दो शोभित, अब वो चूड़ से आगे दो वो चैन की तरह से दो दोरे हैं, और कंकनी शोभे ऊपर, उनके ऊपर कंकनी है, चूड़ी है, वो शोभा देती है। दो तरफों तेज ज्योत के कंकनी बोलत मीठेश्वर, तो दोनों तरफ तो ये वो दोरे हैं और बीच में कंकणी है, तो जब बजते हैं तो, तो उसमें से मीठा स्वर निकलता है। डोरे कंचन रंग के तीना आगो नवघरी, तो ये डोरे हैं वो कंचन रंग के हैं। तीना आगो नवघरी, उनसे आगे नवघरी एक अलग प्रकार का आभूषण है। तो नवघरी क्या है कि ये यही मणिबंध में होता है, उससे आगे फिर पहुंचा होता है। तो कई बार ये पहुंचा इधर जो वो ये जंजीरें वगैरह आई हुई होती है तो वो उसमें भी अटकाते हैं, कभी-कभी उसके लिए वो अलग होता है। तो इस प्रकार का ये आभूषण है। नवरंग नवघरी मैंने नवघरी उसको इसलिए कह रहे हैं कि उसमें नौ प्रकार के रंग के रत्न हैं। रही आकाश ज्योत भरी, वो आकाश में नौ रंग छाए रहते हैं। पहुँचे हथेली हाथ के अत्यंत रंग उच्च उज्ज्वल, तो हाथ का इधर का कर पृष्ठ भाग है और करतल भाग है, तो हथेली करतल भाग होता है, ये पीछे का कर पृष्ठ है, तो कर पृष्ठ से पहुंचा जैसा बना है। तो ये अत्यंत इनका रंग बड़ा सुंदर है, अत्यंत रंग उज्ज्वल, बड़ा उज्ज्वल रंग है। बल जाऊं छवि लिखूं पर, तो ये इस रेखाएं वगैरह ये भी इतनी सुंदर लगती है तो उसको देखते ही रह जाएं। या बलि बलि का मतलब समर्पित होना, देखते ही रह जाएं, इसके लिए कह रहे हैं। निपट अति कोमल, ये हस्तकमल बड़े ही कोमल है। दो हाथ की अंगूरी पतलियाँ कोमल, दोनों हाथ की अंगुलियाँ बड़ी कोमल हैं और पतले पतले अंगुलियाँ हैं। चरण न छूटे आशिक से, इतथे न निकसे दिल, तो ये अक्षरातीत धामधनी के चरण हैं, वो ब्रह्मात्मा से कभी छूटते नहीं। वो यहाँ से अक्षरातीत धामधनी हृदय से निकल जाएं ये उनको पोसाता ही नहीं है। इसलिए तथे न निकसे दिल, तो दिल से वो ये निकलते नहीं हैं। चरण पांच अंगुरी जुदी जुदी, अति कोमल छवि अंगुरी, पांच पांच अंगुरी जुदी जुदी। अब ये पांच पांच अंगुलियां हैं, पांच पांच ये अंगुलियां अंगूठा सहित पांचों अंगुलियां अलग अलग प्रकार के हैं। अति कोमल छवि अंगूरी, तो ये इनकी सुंदरता बड़ी बड़ी कोमल, बड़े कोमल हैं और बड़े सुंदर हैं। दो अंगूठों आरसी, दोनों अंगूठों में तो वो दर्पण ऐसे दिख दिखा, अप, वो अपना चेहरा दिखे उस तरह के दोनों अंगूठों में, अंगूठियों में इस तरह से हैं। और आठों रंग, आठ मुदरी, और आठों मुद्रिकाओं में अलग अलग आठों रंग के रत्न हैं।
तो उनका वर्णन कर रहे हैं। पांच पाने कंचन के नील भी और हीरे, पांच पन्ना, वैसे तो ये कंचन के सोने के सोने की है मुद्रिकाएं, किंतु इसमें पांच पन्ना, नीलमणि, हीरा, लसनिया, वैदुर्य मणि और गोमादिक रंग पीत पोखरे, पीले रंग का पुखराज, ये सब इसमें जड़े हुए हैं। दर्पण रंग दो अंगूठी, अंगूठी क्या है, दर्पण रंग की है, तो वो ऐसा कांच का टुकड़ा नहीं है, वो तो परमधाम का वो रत्न ही है, उसका रंग दर्पण जैसा होता है, तो उसमें से तो हमें अपने चेहरा देखना हो देख सकते हैं। उनके दो अंगूठी और नंगों के दर्पण, तो वो ये दर्पण है, ये भी रत्नों का ही है। कर श्रृंगारता में देखत नख शिख लग हो तो रोशन, तो श्रृंगार करने के बाद उसमें से देखते हैं, तो उसकी बनावट ही इस प्रकार से है, छोटा होने पर भी उसमें देखते हैं तो बड़ा पूरा दिखता है। आगो इन नख ज्योत के, अब ये नख शिख लगे हो तो रोशन ना, तो नख से लेकर के शिखा पर्यंत सारा ही उसमें प्रतिबिंबित हो सकता है। ऐसा, ऐसे तो वो आरसी है दर्पण रंग के अंगूठे के, वो अंगूठी के रत्न। आगो इन नख ज्योत के होवे सूर कई कोट। अब हस्त कमल के अंगुलियों के अंगूठे के नख की बात कर रहे हैं। इन नखों के सामने तो करोड़ों सूर्य है, वो भी निस्तेज हो जाते हैं। सो सूर न आवे नजरों, एक नखा अनी की ओट, तो एक नख के किनारे के किनारे से जो प्रकाश निकलता है तो उसमें तो उस प्रकाश के सामने करोड़ों सूर्य दिखाई नहीं देते हैं। ये झूठ निमुना इतका हक को दिया न जाए, ये जो कुछ भी उदाहरण दे रहे हैं ये तो सब झूठा उदाहरण है, सत्य परमात्मा तक ये उदाहरण नहीं पहुंच पाते हैं। चुप किए भी ना बने कह कह रूह पछताए, यदि कुछ ना बताएं तो भी आत्मा को शांति नहीं मिलती है, किंतु बताने के बाद में लगता है कि हमने तो क्या बताया, कुछ भी नहीं। आत्मा को लगता है कि हमने तो क्या बताया, कुछ भी नहीं किया, ऐसे पश्चाताप होता है, वो बता रहे हैं। नीलवी अतलस चरनिया कई बेल कटाव नकश, नीली अतलस चरनिया, तो चरनिया तो उनके वो अध अध वस्त्र का वर्णन कर रहे हैं, तो वो हरे रंग में हरा और उसमें लाक्षिया रंग बाद में आएगा, तो वो ऐसे रेशमी वस्त्र का इस तरह का तो वो अधवस्त्र है।
कई बेल कटाव नकाश, उसमें अलग अलग प्रकार की नक्काशी है, चित्रकारी है अलग अलग लताओं की, फूलों की, फलों की। चीन किनारे जो देखो जानो एक पे और सरस, तो उसके किनारे पर देखेंगे तो वो किनारे में वो चुन्नटें बनी हुई है, तो उसको देखेंगे तो एक से दूसरा ज़्यादा अच्छा सुंदर दिखाई देता है। माए बेल फूल कई खजूरे नंगई के वस्त्र, तो बीच में बेल फूल ऐसे खजूरे ऐसे अलग अलग प्रकार के डिजाइन है। ऐसा लगता है कि सारा वस्त्र वो रत्न का ही है, ऐसा लगता है। नरम सख्त जो दिल चाहे जोत सुगंध सब पर, तो उसमें कितने कोमलता होनी चाहिए, कितनी कठोरता, वो जैसा चाहते हैं उस प्रकार से वो तैयार होता है। इसलिए ज्योति है, सुगंध है, ये सब में होते हैं, किंतु ये कितनी मात्रा में चाहिए तो उस हिसाब से ये सब तैयार होते हैं। नवरंग इन नाड़ी में ने, तो इसको इसको बांधने का नाड़ा है, उसमें भी नौ रंग है। ताना बाना सब नंगा, उसमें भी ये उस, उस, उसको ऐसे मरोड़ मरोड़ करके वो बना है। जानो बने जवेरन के न कस रेशम या रंग, तो वो सब रत्नों का बना हुआ है, ऐसा लगता है रेशम अथवा तो रत्न है। तो इस प्रकार से सुंदर दृश्य है। तो ये सारे रत्नों के बने हैं और इसमें नक्काशी रेशम के ऊपर नक्काशी की हुई है, इस प्रकार से लगता है। तो वो धागे रेशम के हैं या रत्नों के हैं कहीं पता ही नहीं चलता है। कहीं रत्नों के लगता है, कहीं धातु के लगता है, कहीं रेशम के, ऐसा लगता है, किंतु सब में कोमलता है। तो इसलिए वो सारे वस्त्र ही होते हैं। तो अभी यहीं रखते हैं। श्री कृष्ण कन्हैया लाल की जय।
नकश रेशम या रंग।
न कस रेशम या रंग,
नवरंग इन नाड़ी मिने।
नवरंग इन नाड़ी मिने,
ताना बाना शबनंग।
ताना बाना सबनंग,
जानो बने जवेरन के।
जानो बने जबरन के,
नकश रेशम या रंग।
न कस रेशम या रंग,
नकश रेशम या रंग।
न कस रेशम या रंग।
बोलिए श्री कृष्ण कन्हैया लाल की, श्री सदगुरु महाराज की, श्री प्राणनाथ प्यारे की, shri5 Navtanpuri dham की, जगत गुरु आचार्य श्री एक सौ आठ Krishnamani ji Maharaj की।